सभी को नमस्ते, मेरा नाम नीरज अत्रि है और आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। अभी तक हम देख चुके हैं कि मोहम्मद को मक्का से मदीना आए हुए तीन वर्ष हो चुके हैं, बहुत सारी लड़ाइयाँ कर चुके हैं, बहुत सारी हत्याएं कर चुके हैं मोहम्मद और उसके चेले, और बहुत सारा धन संपत्ति पे कब्जा कर चुके हैं। इसके साथ ही ये तीन वर्ष होने तक मोहम्मद के अपने हरम में उसकी तीन पत्नियां हैं। एक बड़ी आयु की है सौदा, इस समय मोहम्मद की आयु लगभग छप्पन सत्तावन वर्ष की है। सौदा के अतिरिक्त एक बारह साल की बच्ची है आयशा, जिससे इन्होंने शादी की है, और एक लगभग बाईस तेईस वर्ष की है हफ्सा। ये जो चौथा और पांचवा वर्ष मोहम्मद के हिजरत के बाद का है, उसमें जो फिर ये अगली शादी करते हैं, यानी अब इनके हरम में जो चौथी पत्नी आती है उसका नाम है ज़ैनब बिंत खुज़ैमा। जब बद्र की लड़ाई हुई थी उस समय एक व्यक्ति मारा गया था जो मोहम्मद का अपना ही कज़न था, उसका नाम था उबैदा। तो उसकी जो विधवा थी ज़ैनब बिंत जहश, उससे मोहम्मद ने शादी की और इसे भी अपने हरम में ले आया। इसके कुछ ही महीने बाद जो पांचवी पत्नी लेके आते हैं उसका नाम है उम्म सलमा। अब जो अबू सलमा था, यानी उम्म सलमा का जो पति था, वो उहुद की लड़ाई में घायल हो गया था और फिर कुछ दिनों बाद ये किसी और जगह पर काफिरों पे हमला करने जाते हैं तो वहाँ पर उसका एक घाव खुल जाता है और जिसके कारण उसकी मौत हो जाती है। तो ये जो अबू सलमा की जो विधवा थी उम्म सलमा, उससे भी मोहम्मद शादी कर लेता है। ये बहुत सुंदर महिला है। पहले जब मोहम्मद इसको प्रपोज़ करता है विवाह के लिए तो वो मना कर देती है। उसका कहना ये होता है कि मेरे बच्चे हैं छोटे, मुझे उनका ध्यान रखना है। फिर मोहम्मद उसे समझाता है कि मेरे पास भी बच्चे हैं और मैं भी बड़ी आयु का हूँ, तो फिर वो इससे विवाह कर लेती है। तो यानी अब जब मोहम्मद की आयु सत्तावन वर्ष है, इसके हरम में पांच पत्नियां हैं। इससे अगली जो शादी है मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की, उसके लिए आपको ध्यान होगा कि जब ये खदीजा के घर शादी करके आता है तो मोहम्मद की आयु लगभग 25 वर्ष की थी और खदीजा के घर में एक नौकर था जो कहीं से उठा के लाया गया था। उन दिनों जो रेगिस्तानी डकैत होते थे वो कबीलों से बच्चे उठा के ले आते थे और फिर जो संपन्न परिवार थे उनमें उनको गुलामों के रूप में बेच देते थे। तो ऐसा ही एक बच्चा था जिसका नाम था जायद, जो खदीजा के घर में गुलाम था और मोहम्मद की शादी होने के बाद वो मोहम्मद की सेवा करने लग गया और मोहम्मद को वो काफ़ी अच्छा लगता था, इसलिए दोनों में परस्पर एक घनिष्ठ संबंध बना हुआ था।
फिर मक्का में क्योंकि बार बार मेले लगते रहते थे, तो ये जो जायद के माता पिता थे या इनका जो कबीले के लोग थे, उन्होंने एक बार जायद को देखा तो वो देख के पहचान गए कि ये तो हमारे कबीले का बच्चा है। इस पर जब जायद के जो वास्तविक माता पिता थे वो लेने के लिए मोहम्मद के पास आते हैं और वो कहते हैं कि हम अपना बच्चा ले जाने के लिए आपको यदि कोई धन चाहिए हम वो आपको देने को तैयार हैं। तो जो जायद है वो कहता है कि मैं मोहम्मद के साथ खुश रहता हूँ, ये मेरे पिता की तरह हैं, तो मैं इनके साथ ही रहना चाहता हूँ। जिसके परिणाम स्वरूप जो जायद के वास्तविक माता पिता थे वो भी खुश हो जाते हैं कि कम से कम हमारा बच्चा जीवित है और एक अच्छे परिवार में है, और वो तसल्ली से खुश होकर अपने घर वापस चले जाते हैं। इस घटना का परिणाम ये होता है कि जैसा कि उन दिनों, आज भी है वैसे तो, जो मक्का की रिवायत है कि बेटे को बाप के नाम से जाना जाता है, तो इसका नाम अब जायद बिन मोहम्मद हो गया कि जायद जो कि मोहम्मद का बेटा है। इसकी शादी मोहम्मद ने अपनी एक बहन, अपनी एक फुफेरी बहन से की जिसका नाम था Zainab. Zainab bint jahsh नाम था क्योंकि फूफा का नाम जहश था। अब दोनों पति पत्नी मोहम्मद के घर से कुछ ही दूरी पर रहते थे। तो एक बार मोहम्मद उन्हें मिलने के लिए जाता है। अब इसके आगे का जो घटनाक्रम है वो आप मैं आपको इस्लाम की पुस्तकों में से ही बताने वाला हूँ, उसे देखते हैं। जो पुराने इतिहासकार हैं इस्लाम के, उनमें एक बहुत ही मशहूर है Al-Tabari. इसने लगभग 40 वॉल्यूम का एक सेट तैयार किया है जिसका नाम है तारीख़ुल रसूल व मुलूक। और ये इसमें जो इतिहास है वो पैगंबर के पहले से शुरू हो जाता है और आगे कई सदियों तक चलता है। इसका पूरा नाम था अबू जाफ़र Muhammad बिन जरीर Al-Tabari. इसके जो ये 40 खंड हैं उनमें से आज मैं जो प्रकरण ले रहा हूँ वो उसके आठवें खंड में अंकित है। देखिए वो क्या कहता है। इस खंड का नाम है इस्लाम की फ़तह, और इसमें Al-Tabari हमें इस घटना के बारे में बताता है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जब एक दिन जायद के घर पे जाते हैं तो वहाँ क्या होता है। जायद घर पे नहीं है तो ये जो फुफेरी बहन है जो Zainab, अब अकेली फुफेरी बहन नहीं है, ये उनकी बहू भी है, वो वहाँ पर घर में अकेली है और ऐसा बताया जाता है कि उसने घर के कपड़े पहन रखे हैं जो थोड़े से अस्त व्यस्त थे उस समय। तो वो वो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को देखती है और उनसे कहती है, ऐ रसूल अल्लाह, जायद तो घर पर नहीं है, आप मेरे वालिदों के समान हैं, आप मेरे माता पिता के समान हैं, तो आप कृपा करके अंदर आ जाइए। मोहम्मद इसे इन अस्त व्यस्त कपड़ों में देखता है, इस स्थिति में देखता है, तो उसके मुंह से बरबस निकल जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, वो महान है जो दिलों को बदल देता है।
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह महान है जो दिलों को बदल देता है। और इतना कहने के बाद ये वहाँ से मुड़ता है और वापस अपने घर चला आता है। उधर zaid कुछ समय बाद घर लौटता है तो ये जो उसकी पत्नी है तो बताते हैं कि इस प्रकार से आपके पिता आए थे और उन्होंने ऐसी कुछ बात बोली और उसके पश्चात यहाँ से चले गए। तो ये सुनने के बाद zaid मोहम्मद बिन अब्दुल्ला से मिलने जाता है और फिर जो बात होती है वो Al-Tabari अपनी किताब में रिकॉर्ड करते हैं, वो क्या है सुनिए ज़रा। रसूल अल्लाह, मुझे पता लगा कि आप मेरे घर पे आए थे तो आप अंदर क्यों नहीं आए, आप तो मेरे माता पिता के समान हैं, आप अंदर आ सकते थे। फिर आगे वो कहता है, रसूल अल्लाह, शायद zainab ने आप में ख्वाहिश जगा दी है, इसलिए यदि आप चाहें तो मैं उसे छोड़ देता हूँ। इस पर जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है वो जो उत्तर देते हैं उसे Al-Tabari बताता है, वो उसे कहते हैं कि अपनी जोरू अपने पास ही रख। इस घटना के कुछ समय बाद फिर क्या होता है वो फिर Al-Tabari हमें बताता है कि एक दिन रसूल अल्लाह अपनी जो बारह साल वाली जो पत्नी है उससे कुछ बातें कर रहे थे तो एकदम से उन पर खुमारी या बेहोशी छा जाती है और फिर थोड़ी देर बाद जब वो होश में आते हैं तो मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि कौन है जो zainab के पास जाएगा और उसे एक खुशखबरी देगा कि अल्लाह ने उसके साथ मेरा निकाह मुकर्रर कर दिया है। तो इस घटनाक्रम से आपको ये समझ में आ जाएगा कि अब अल्लाह मियाँ ने ये डिसाइड कर दिया कि जो ये रसूल है मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नाम का, इसकी शादी zainab से कर दी जाए। और क्योंकि ये बात अल्लाह मियाँ ने कही है इसलिए इसके बारे में जो Quran है उसके अंदर भी इसका उल्लेख आता है। Quran की आयत नंबर तैंतीस, Quran की सूरा नंबर तैंतीस की जो आयत नंबर सैंतीस है वो इसके बारे में बताती है। याद करो ए नबी, जबकि तुम उस मर्द से कह रहे थे जिस पर अल्लाह ने एहसान किया और जिस पर तुमने भी एहसान किया है कि अपनी बीवी को अपने पास रोक रखो और अल्लाह का डर रखो, और तुम अपने दिल में उस बात को छिपा रहे हो जिसको अल्लाह प्रकट करने वाला है। यहाँ पर जिस एहसान की बात की जा रही है वो ये है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने उसे गोद ले लिया था, उसे अपना लिया था। और आपको ये ध्यान रखना है कि ये वाला, ये वाली जो शादी है zainab के साथ, यानी अपनी बहन के साथ, फुफेरी बहन के साथ और अपनी बहू के साथ, इसी के परिणाम स्वरूप इस्लाम में एक नियम बना है। वो नियम ये है कि किसी को गोद नहीं लिया जा सकता। तो कभी भी आपको ये समझना हो कि गोद क्यों नहीं लिया जाता इस्लाम में या वो क्यों हराम कहा जाता है, तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये जो zainab से शादी हुई थी इसी में वो सारा कुछ छिपा हुआ है। आगे यही आयत क्या बताती है, तुम लोगों से डरते हो जबकि अल्लाह इसका ज़्यादा हक रखता है कि तुम उससे डरो। अतः जब zaid उससे अपनी ज़रूरत पूरी कर चुका तो हमने उसका तुमसे निकाह कर दिया।
ताकि मुसलमानों पर अपने मुंह बोले बेटों की बीवियों के मामले में कोई तंगी ना रहे, जबकि वे उनसे अपनी ज़रूरत पूरी कर लें। अब ये ज़रूरत पूरी कर लें, हमें हिंदुस्तानी समाज में जो हमारा यहाँ की सभ्यता है उसमें ये बातें समझ में नहीं आती, लेकिन Quran की शब्दावली ये बोलती है कि अगर मुंह बोले बेटे ने पत्नी से ज़रूरत पूरी कर ली है तो अब जो उस बेटे का बाप है वो उसके साथ निकाह कर सकता है। अल्लाह का फ़ैसला तो पूरा होकर ही रहता है। ये जो आयत है ये आपको ये स्पष्ट करती है कि उस समय पर जो अरेबिया का माहौल था वो ऐसा नहीं था कि इस तरह इस प्रकार के जो संबंध हैं उन्हें एक्सेप्ट कर लेता, उसे स्वीकृति दे देता। इसीलिए अल्लाह मियाँ को ये आयत उतारनी पड़ी और संभवतः इसी कारण से जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला था उसके मन में डर था जिसे Quran में व्यक्त किया गया है। अब इससे एक और समस्या जो उत्पन्न होने वाली थी कि अगर जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है उसने zainab से निकाह कर लिया है तो अब zaid का उससे क्या संबंध होगा कि कल तक जो उसकी पत्नी थी वो अब उसकी माँ बन जाती है। तो इसके बारे में भी जो अल्लाह मियाँ थे उन्होंने आयत उतारी है। ये इसी तैंतीसवें अध्याय की चौथी आयत है, इसे देखिए। अल्लाह ने किसी मर्द के सीने में दो दिल नहीं रखे और ना ही उसने तुम्हारी उन जोरुओं को जिनसे तुम जिहार कर बैठे हो वास्तव में तुम्हारी माँ बनाया और ना उसने तुम्हारे मुंह बोले बेटों को तुम्हारे वास्तविक बेटे बनाया। ये तो तुम्हारे मुंह की बातें हैं, पर अल्लाह सच्ची बात कहता है और वही रास्ता दिखाता है। तो इस आयत में ये जो एक सेंटेंस आ रहा है, और ना उसने तुम्हारे मुंह बोले बेटों को तुम्हारे वास्तविक बेटे बनाए, इस आयत का परिणाम ये हुआ कि अब तक जो zaid जाना जाता था zaid बिन Muhammad के नाम से, अब उसे उसके असली बाप के नाम से जाना जाएगा जिसका नाम हरित था। इसके परिणाम स्वरूप अब उसका नाम बदल दिया गया, अब उसका नाम हो गया zaid बिन हरित। इसके बारे में थोड़ी और स्पष्टता भी होगी आगे, उसे देखते हैं। इसी की जो अगली आयत है यानी तैंतीसवें अध्याय की पांचवीं आयत, उन्हें अपने बापों की औलाद कह के बुलाया करो, अल्लाह की नज़र में यही इंसाफ की बात है। और अगर तुम उनके बापों को न जानते हो तो वो तुम्हारे मजहबी भाई हैं और तुम्हारे साथी भी। इस सिलसिले में तुमसे जो गलती हुई हो उसमें तुम पर कोई गुनाह नहीं, लेकिन जिसका फ़ैसला तुम्हारे दिलों ने कर लिया उसकी बात और है। हकीकतन अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। फिर अल्लाह मियाँ इस बात को और स्पष्ट करते हैं कि उन्होंने इस तरह का क्यों किया है, उसे जो अठतीसवीं आयत है उसमें स्पष्ट किया जाता है। नबी पर उस काम में कोई तंगी नहीं जो अल्लाह ने उसके लिए ठहराया हो। यही अल्लाह का दस्तूर उन लोगों के मामले में भी रहा है जो पहले गुज़र चुके हैं, और अल्लाह का काम तो मुकर्रर होता है।
फिर जो आयत नंबर 40 है इसी अध्याय की, वो थोड़ा सा और प्रकाश इस पर डालेगी। लोगों, मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से हकीकतन किसी के बाप नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल और नबियों की मोहर हैं, और अल्लाह तो हर चीज़ से खूब वाकिफ़ है। अब यहाँ पर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की जो पत्नियाँ हैं उनकी गिनती बढ़ गई है। पांच पहले थी तो ये छठी पत्नी उनके हरम में आ रही है। तो इसके बारे में भी Quran में अल्लाह मियाँ थोड़ा स्पष्ट करते हैं आयत नंबर 50 में। ए नबी, हमने तुम्हारे वास्ते तुम्हारी उन बीवियों को हलाल कर दिया है जिनको तुम खर्च दे चुके हो, और तुम्हारी उन लौंडियों को भी जो अल्लाह ने तुमको माले गनीमत में अता की हैं, और तुम्हारे चचा की बेटियां और तुम्हारी फूफियों की बेटियां और तुम्हारे मामू की बेटियां और तुम्हारी खालाओं की बेटियां जो तुम्हारे साथ हिजरत करके आई हैं, और हर ईमान वाली औरत अगर वह अपने को बग़ैर मेहर नबी को दे दें और नबी भी उससे निकाह करना चाहते हों, मगर ए नबी ये हुक्म सिर्फ तुम्हारे वास्ते ख़ास है और मोमिनीन के लिए नहीं। और हमने जो कुछ मेहर या कीमत आम मोमिनीन पर उनकी बीवियों और उनकी लौंडियों के बारे में मुकर्रर कर दिया है, हम खूब जानते हैं। और तुम्हारी रियायत इसलिए है ताकि तुमको बीवियों की तरफ से कोई दिक्कत ना हो, और अल्लाह तो बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। तो अल्लाह मियाँ ने जो उनके पास लौहे महफूज़ है ऊपर सातवें आसमान पर, उसमें से Quran में नया संदेश पैगाम भेज दिया, जिसमें वो अपने रसूल को यानी मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को स्पष्ट करते हैं कि जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है अपनी पत्नियां तो रख ही सकता है, साथ में जो लौंडियां मिलती हैं, यानी जब काफिरों पर हमला करके वो महिलाएं उठाकर लाते हैं, वो भी इन पर हराम नहीं है, उनके साथ भी जैसा चाहें बर्ताव वो कर सकते हैं। और साथ ही बता दिया कि तुम्हारी ये जितनी बह, हमारे यहाँ हिंदुस्तानी समाज में तो उन्हें बहनें ही कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जो फूफियों की बेटियाँ हैं, चाचियों, मामियों, जो ये कज़न्स हैं, इनके साथ तुम निकाह कर सकते हो। तो इस आयत से आपको स्पष्ट हो जाएगा कि क्यों इस तरह के समाज में अपनी बहनों के साथ, जिन्हें हम बहनें कहते हैं, उनके साथ शादी करना जायज़ हो गया, क्योंकि अल्लाह मियाँ की ये आयत अपने पैगंबर के लिए 7वीं सदी में अरेबिया में उतर के आई थी। और ये जो गिनती है कि 4 से ज़्यादा कर सकते हैं, वो केवल रसूल कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह मियाँ ये नहीं चाहते कि उनको पत्नियों के मामले में कोई समस्या आए, कोई दिक्कत पेश आए। इससे आपको समझ में आ गया होगा कि इस्लाम के दुकानदारों को ये adoption इस्लाम में क्यों हराम है, ये समझाने में क्यों इतनी मुश्किल आती है। आज के लिए इतना ही। नमस्ते।